दियर स्टुडेंट्स मैं दविंदर सिंग चैल साइंस मास्टर सरकारी हाई स्कूल शेरगड डिस्ट्रिक फाजल का आप सब्दा स्वागत करदा हैं स्टुडेंट्स अग जड़ा टॉपिक आप डिसकस करांगे वो है क्लास 10th एंग एक्सकृट्री सिस्टम सब्सक्राइब पहला जिड़ा कोश्चन साठी दमाग चौंधा है ओं है एक्सक्रीशन की है वट इस एक्सक्रीशन प्यारेव द्यात्यों सानू साठी बॉड़ी दियाँ एक्टिविटीज नू जारी रखनली एनर्जी दी जरूर थुन्दी है जिसनू असी अप्पा वक वक पोजन पदार्था तो प्राप्त कर देहां ड्रिंक्स वक पदार्थ लेने हैं जिन्ना तो नू उर्जा प्राप्त हुंदी है साठी बॉड़ी दिविच कई तरा दियां मेटाबॉलिक रियक्शन चल दियां है जिनना दे बाई प्रड़क्ट दे रूप्च, कई तरह दे वेस्ट प्रड़क्ट दे कुछ टॉक्सिक मेटीरियल बन दे हन जेकर एही टॉक्सिक मेटीरियल सड्डे शरील दे विच रेंड ताइसा नो बिमार का दिन गई या सड्डी मौत भी दो सकती है ता एक्स्क्रीशन की है उसनो समझनली सिंपल साड़ी बॉडी दे वेस्ट प्लस टॉक्सिक मेटीरियल्स एना नो बॉडी दे विच्चों आउट करना बाहर करना एह हुन्दा है एक्स्क्रीशन युग हुन एग्स्क्रीशन बॉड़ी देक कई पाग करते हैं कई पात सी से लंग्स स्किन आईज़ पर मेंज़े जड़ हैं एक्स्क्रीशन गाशाwnी Heart तो देखते हैं एक्सक्रीटरी सिस्टम किस तरह ना बंदा है तो उसनों एक डाइग्राम बना किया है देखते हैं human excretory system simple इस देविट सब तो पहले चीज जिड़ी है वो है one pair of kidneys kidney जिनन वसी गुर्देवी केनने हां एक जोड़ा one is right one is left दोनों kidneys तों दो tubes और यहां जिननन केनने हां युरेटर हां tubes खोल दी यहां युरिनरी ब्लेटर देविच जो अल्टिमेटी खोलता है युरेटर कोने इस तना पर लेबल कर देए हां this is left kidney यह है right kidney abbreviation जूज करूंगा पिटा lk rk lk means left kidney rk means right kidney one pair of kidneys one pair युरेटर दिस दोनों उपन हो देहन युरिनरी ब्लेदर जो अल्टिमेटेश खोला है poneria यह है स्वाटा एक्स्क्रीटरी सिस्टम जिस दो किड्नीज दोना किड्नीज तों लेफ्ट ते राइड यूरेटर जो ओपन हों दे हैं यूरेनरी ब्लैडर दे रिच जो अल्किमेटरी खुलदा है यूरेटरा रहे होन एक इत्थे चीज हूर इंपॉर्टन है को कि कीड्नी नो अपने फांक्शन नो जारी रखन लेफ्टरी ऑक्सिजिनेट्ट ब्लैड़ डी जरूरी ते जड़ा दी ओक्सिजिनेट्टि ब्लैड है उसनों कीड्नी चों वापस भी लेके जाना है उदे लेकी हैं दोनों कीड आप डॉनल ओटा उस तो दो आर्ट्री लेफ्ट ते राइट किद्नी देवे चाह गया दी ऑक्सिजिएटेट ब्लाड नों भी किद्नी दो लेकि जाना है उसली कौन है उसली है वेना केवा होएं राइट ते लेफ्ट वेन्स सप्राइड हैं यहां अमेन है वेना केवा लेफ्ट ते राइट दोनों किद्नी दो लेना केवा तो रीनल वेन्स सप्राइड दिया हैं इस तरहां ओटा तो रीनल आर्ट वेज दे राहीं लेफ्ट ते राइट एपनी नों ऑक्सिजिएटेट ब्लाड मेल गया वेना के वा रीनल वेन्स राइट दे लेफ्ट तो जिन्ना भी डिया उसिजिए ब्लड से गाव वीना क्या वेजर आँए किद्नी स्टों बाहर चला हूं दोना किद्नी स्टों लाइट लाइट लेफ्ट एट जो अपन हों दे हान रीनल भ्लैडर जो अल्तिमेटी युरेत्वा या मूत्तर माज़्ण रहीं धुशिलीट किस तरह दी हुंती है उसनों डाइग्राम दिरूच दिखाऊने हां इसनों रभ कर दोने हैं होड़ा से गल करांगे के इंटर्णल स्ट्रक्चर ओफ किड्नी बहुत ही इंटरस्टिंग टॉपिक है यह है अन्दरों किड्नी या गुर्दा किस तरह दा नजर ओदा है उस दे किन एक पाग हुने हां शुरू कर दे हां कुछ इस तरह दी च्रक्चर किटनी दें दो नज़रा भी है आ है आउटर पोर्शन इसनों करने हां और टेक्स अब पिरामिट्राइक स्ट्रक्चर जड़ी हैं इना नो करने हां मेडियूला या मेडियूलरी पिरामिट्स और एक चीज बूर नौट करनी को का मिडियूलरी पिरामिट्स दे विच्च ताई आंक अंदर ताई वध्या हुदा विच्चंई कोकेक्स में मेडियूलरी पिरामिट्स दे विच्च हुदी एन प्रोजेक्षनग ही हां कॉलम औफ बर्टिं और पोर्शन कोटेक्स पिरामेटिक स्ट्ट्चर मैडूला कोटेक्स अब मैडिलर पिरामेट से विच वदया होंदा है वोस पोषिन होंदा है पैल्विस जो अल्टीमेटली खोलते हैं सारे यूडिल टारच में अफ़ दी है किटनी दा क्रोस सेक्षण अन जेकर गाल करिए ले किटनी दा बिसीकली कम की है किटनी दा कम है यूरेन फॉरमेशन करना किड्नी देविच जेहा केड़ा पार्ट है जो यूरिन फॉर्मेशन चाहिब करदा है उसी चैप्टर चे अगे डिसकस करांगे उस तो पहला सानु यह पता होना चाहिए है कि नेफ्रॉन दी किड्नी दे विच लोकेशन किस तरह ली है तब उसमों अपर लेख लेहां एक नेफ्रॉन दी लोकेशन सानु दुखोंगा हां किड्नी दे विच कित्थे हों दी है सपोज आएक नेफ्रॉन है नेफ्रॉन दा वोमर्ण कैप्सूल टी सीटी ते बी सीटी अतिन हिस्से हुंद हैं कौर्टेक्स दे विच लूपों खेंदे जिजु शट więcej ट्यूप है लूपों खेंदे हुंदा है मेट्यूल दे विच यह है लोकेशन नेफ्रों दी अजे हां एक ही नेफ्रों नहीं होंदा आल्मोस्ट पर किड्मी लग पक दस लग नेफ्रों होंदे हन एक नेफ्रों मेली सिच्वेशन उदी एक रिखाई भी है लो इससे नेफ्रों नो जेकर असी जूम करएं इस नेफ्रों नो जेकर बड़ा करके देखे तर उस भी स्ट्रक्टर के सराँगी होगी है एक नेफ्रों दी वो इदर बढ़ाएंगी है होन आप पर डिस्कस करांगे नेफ्रों दी स्ट्रक्टर बारे नेफ्रों दे केड़े केड़े पागहन उस पर बाद डिस्कस करांगे यूरिन फॉर्मेशन तक एसी एड़नी देवित नेफ्रों दी पोजीशन होने इसनों से रभ कर देने हाँ होन गल कर देने हाँ नेफ्रों दी स्ट्रक्चर बारे यह है एक सिंगल नेफ्रों बेसिकली नेफ्रों दी दो में हिस्से होंदे है फर्स्ट इस कॉल्ड रीनल और असकल तिस सेकेंड पोर्शनेदा है रीनल ट्यूब्यूर दो हिस्से नेफ्रों दे वन इस रीनल कॉर्पस्खल सेकेंड इस रीनल ट्यूब्यूर होने के एक अलबोर इंट्रेसिंग हो दी है नेफ्रों शाब्द जड़ा है वो ग्रीक लेंगवेज तो लेता गया है जिसका मतलब भी हुंदा है किड्नी संख्यात होनों इना दिमेदास्ती पर किड्नी ऑल्मूस्ट दस लख दे अरोन बाउट नेफ्रों दे हन और नेफ्रों दे दो हिस्से फर्स्ट इस रिनल कॉर्पस्कल शेकिन इस रिनल कॉर्पस्कल इस बेशिकली दो पालें वन इस ग्लोमेरुलस सेकिन इस बी कैप्सुल या बोमन कैप्सुल और डाइग्राम दे विच थोड़ा त्या आजेना बोमन कैप्सुल आ ग्रीन कलर दा कप्प बार की स्ट्रक्चर इस नू कैने हां बोमन कैप्सुल एंड़ वाट इस ग्लोमेरुलस सेंटर जो थो नू रेड कलर दा इस ए डिया नजर आ रहा हुँगा इस नू कैने हां उन्हादा पूरा नेटवर्क हनदा है ग्लोमेरलस। एक आर्टीरियोल जिस्टों ब्लड अंदर जा रहा है उसनों कहने हैं एफ्रेंट आर्टीरियोल, एए बाहर जो और ऊह रही है डाट इसकों हॉप्स एफ्रेंट आर्टीरियोल्ड या ए-ए efferent arteriol जिसको blood अंदर जाया है glomerulus जी ओ थोड़ी चौड़ी हुंदी है जदकी efferent arteriol पतली हुंदी है glomerulus की है glomerulus है fine capillaries दा network efferent arteriol blood नो glomerulus लेके जान दी है बाहर जेदी arteriol देरानी blood आ रहे है that is called efferent efferent arteriol चौड़ी हुंदी है efferent arteriol पतली हुंदी है और यह है glomerulus cup-like structure is called pomal capsule nephron दा पहला पाग इनना दोना नो मिला के ओना है renal corpuscle होन अग्रे चाल देहा second portion दूसरा हिस्सा nephron दा उसनों के ने हा renal tubule woman capsule तो पिच्छों आ जड़ा pink, blue orange color दा area नज़र आ रहे है टिब्यूल नज़र आ रहे है उसनों के मेंगा renal tubule इसने भी तिन हिस्से हैं first is PCT second is loop of Henley third is DCT होन डाइटराम से देखिए आप पिंक कलर दा पोर्शन यह है PCT PCT means proximal convulated tubule PCT पिंक कलर दा पोर्शन बोमर कैच्चुल तो जस्ट अगला पोर्शन tube like structure उसनों के नहीं हाँ PCT proximal convulated tube tube second portion है पिंक के नहीं हाँ loop of Henley आप blue कलर दी स्ट्रक्चर loop of Henley इस दे भी दो हिस्से one is descending limb कट दे होए नीचे नो जा रही है जड़ी जड़ा पाक उसनों केने हाँ descending limb जो पाक उपर नो जा रही है Henley loop दा उसनों केने हाँ ascending limb होने ठेक चीज़ होर को और करनी descending limb पतला है जड़की ascending limb दे चुड़ाई जा दे है ताहन first portion PCT second Henley loop third portion है DCT DCT means distal convulated tubule और इन के लगा हिस्सा इसनों केने हाँ DCT या distal convulated tubule ता नेफरों दे basically दो हिस्से first is renal जीदे वे चाओंदे हाँ glomerulus glomerulus की है fine capillaries दा network है second is bowman capsule इससे capsule दे अंदर glomerulus है ताह दोन दानो combined ली करने हाँ renal corpuskal दूसरा हिस्सा नेफरों दा उसनो करने हाँ renal tubule उस दे तेन हिस्से first is PCT pink color दा proximal convulated tubule second है U-shape दिया blue color दी स्ट्रक्टर इंगले तीजा हिस्सा renal tubule दा DCT DCT means distal convulated tubule yellow color दी जड़ी नजरा ली है यह ultimately DCT खुले भी collecting duct दे विच red color दी AC nephron दी structure होण अगी चाह देना अगली चीज़ जड़ी अपन डिसकुस करनी है ओ है urine की है के में बढ़दा है की उस दी composition है केड़े केड़े steps हन जो excretory system दे विच urine formation दे विच help कर दे हन तब basically urine formation नो 4 steps दिवाइड दिता जा सकता है first है filtration your ultrafiltration second reabsorption third secretion and fourth excretion चार steps दिवाइड कर दे हाँ urine formation हो first है filtration second reabsorption third recreation fourth excretion हो एक एक करके इननों अपां discuss करांगे ता सब तो पहला पहली चीज़ ज़ी है वो है filtration और filtration कित्थे होने है most important चीज़ filtration होएगी bowman capsule दे विच जिने भी filtration होने है वो होगी bowman capsule दे विच बाकी तिनों स्टाइपिक वार रब कर देने हाँ होन what is filtration जिन्नावी blood first thing efferent arteriol जो की ज्यादा चौड़ी है इस तो blood जिड़ा glomerulus जा रहा है high pressure ते जाएगा hydrostatic pressure जिड़ा है glomerulus दा वो बाद जिएगा दूसरी चीज इस दे अंदर membrane semi permeable होंदी है semi permeable means कुछ substances नो filter कुछ substance एथों blood जों filter हो जाएगे लेकिन कुछ नहीं हो जाएगे केड़े हो जाएगे ते केड़े नहीं हो जाएगे small substance जिड़े है या molecule small molecules जिड़े है वो glomerulus जो filter हो जाएगे है बट large large molecule filter नहीं होंदे small molecules दे विच की कुछ आगया ते large molecules दे विच की कुछ आगया हो फ्रिल्ट्रेशन हो नहीं कित्वन blood blood चों ही जिनने वी small molecules ने वो glomerulus तों filter हो के बोमन कैप्सूल तों होंदे हुए renal tubule दे विच आगे small molecules small molecules दे विच की कुछ आगया जेड़ा की इत्फों glomerulus जों filter हो जाएगे ये दे विच आजाएगे first thing is water MACL glucose glucose water NaCl glucose amino acid इसनों मैं A A नहीं मेंशन कर रहे है capital A dot capital A A for amino A for acid water NaCl glucose amino acid creatine creatine urea etc इस सारे small substances ने जेड़े glomerulus जों filter होंके renal tubule दे चपाएगे large molecules केड़े हां जेड़े एदे विचों filter नहीं होंगे large molecules इदे विचारे blood दिया cells WBC RBC etc के protein इना दर साइज वह डामदा है तब ए glomerulus जों semi-permeable membrane जों filter होके करके नहीं जान दे तब इस तरह जिननावी blood effort article तो glomerulus से पहुंचया एथो semi-permeable membrane जों filter हो जानगे कि कौन small molecules large वाले filter नहीं होंगे जिदे वेच blood दिया cells थे proteins आउदे हां होण पहला step साथा हो गया filtration था जो हो जो जो होया गित थे clomerulus जो filtrate आ गए बोमन capsule तो हुंदे होए adrenal tubule दे वेच इसी साथा पहला step होना की चाहिए हाँ second step पहला step साथा गवर्मन capsule ची कम्प्लीट हो गया second step साथा है reabsorption third है secretion fourth है excretion हुन part wise इनननों अपन डिसकस कर दे हाँ केड़े पार्ट दे विच केड़ी चीज अब्सॉर्ब होगी केड़ी चीज secret होगी एक्सक्रीशन के में होगा और पहला step साथा के लिए है filtration साथी बोमन capsule होगी और बोमन capsule दे विच्चों filtrate जिड़ा है कित्थे आवगा सब तो पहला आवगा PCT दे विच PCT दे विच्चोंन की कुष reabsorb होगा ते की कुष secret होगा reabsorptionally में R यूज़ करदा है secretionally में S यूज़ करदा है PCT दे विच्च PCT दे विच्चोंन proximal convoluted tubule जिड़े विच्चों filtrate आ गया है एक की reabsorption किस चीज़ दी होगी ते किनी होगी दूसरी चीज़ एक होट हमनों दासदा maximum maximum reabsorption जड़ा है वो PCT दे विच्चों हो जानदा है mainly PCT दे काम की maximum reabsorption करना loop of hellay दे काम की urine दे विच्च concentration urine concentration दो decide करदा है hellay loop ते DCT दे काम की DCT fine tuning कर दिये maximum reabsorption PCT दे विच्चों गया और reabsorption दे विच्च की कोश है ते किनी मात्रा चाह उसनों पाइके table दे रूपच लग दे हाँ potassium ions होगे पानी होगया NaCl glucose HCO3 हों किनी मात्रा दे विच्च केडी चीज री अब्सॉर्ब होगी पान्य आल्मोस्ट 65% वाटर जड़ा है PCT दे विच्च री अब्सॉर्ब बोडी द्वरा काहिया जन्दा है उस्तो बाद NaCl sodium chloride आल्मोस 65% जड़ा है PCT दे विच्च री अब्सॉर्ब हो जन्दा है glucose 100% PCT दे विच्च अब्सॉर्ब हो जन्दा है HNO3 आल्मोस 90% अब्सॉर्ब हो जन्दा है नार्ही amino acids amino acids जड़े ने OV आल्मोस्ट परसंट वी अब्सॉर्ब हो जन्दे हान PCT दे विच्च होन सिक्रीशन PCT दे विच्च सिक्रीट की किता जाओगा की ओ दे विच्च छड़्ड आ जाओगा जिन्हों यूरिन दे नाल बॉडिचों पासोल करना है ये दे विच्च किया होगा One is यूरिक एसिड क्रीटिन अमोनिया ये कुछ बदा आपने उस दे नाल कुछ और्गैनिक कंपाउंड होंगे और्गैनिक कंपाउंड्स इस दे ड्रक्स यूरिक एसिड प्रियाटिन अमोनिया यूरिया यूरिया ड्रक्स औरगैनिकपाॉंड्स ये सिक्रीट किते जांदे हां PCT ने विच्च जो अग्ए चलंगे अग्ए किते जानगे अग्य जानगे होगो हैं ले लुप हैंट हम पीशी की देवेच लिएर लब आप्शिन भी हो गई और लूप ऑफ हैण ले लूप ओफ ले ले चिनियों दस्यार है वन इडिसेंडिंग लिव जो ऊपर जा रही है असेंडिंग लिव देखन द्रिव तोड़ी ज्यादा चाहिए है होन लूप फेल ले दिय्टी डिसेंदिंग लिंब है एक मां D L मेंचन करता है यह पानी लेए स्वी हाइली पर्मियबल है मतलब डिसेंडिंग लेंग चों पानी पासाओ होसा है नहीं है, बट एलेक्ट्रो लाईट लाईढि लाईढिद नहीं है, इसेंडिंग लिम मिल पानी लाई परिम्येबल नहीं है, असेंडिंग लिम उप पर जा रहे लाईढिद इदा जस्ट आपोजिट है वो पाणी लई पर्मियबल नहीं है इलेक्ट्रो लाइड लई पर्मियबल है ता हुझ ले लूप दे विच्छे डिसेंडिंग लें ते असेंडिंग लें उथे की कुछ फ्री अब्जॉर्ब होना है ते की कुछ सिक्रीट होना है इस तों भी पानी जड़ा है वो डिसेंडिंग लिंब दे विच्छों क्योंकि पर्मियबल है वो उत्तों दुबारा अब्सौर्ब कर लिया जाएगा और असेंडिंग लिब दे विच्छ एलेक्ट्रो लाइट्स ने जड़े पासओट हो सांदेहन पर्मियबल होना लिए पानी लिए इस तरह अगे चल्दा चल्दा हुण असेंडिंग लिंट ओं पानी दोबारा रियब्सौब कर लिया जाएगा ता हैंले लूब भी इस पोजीशन ते जो फिल्ट्रेट आऊँगा उस दी कंसंट्रेशन हाई हो जादी है इस तरह अग्ये चालदा चालदा हुण असेंडिं तो एने सेल ऑल्मूस्ट 25 परसेंट हो गया होड़काले कर रहें हां डीसीटी लास्ट त्रीनल टीबूल ना पाथ डीसीटी या डेस्टल कॉनुलेटेट टीब्यूल इत्के की कुछ अब्सौर्ब होएगा की कुछ उदे बिच सिक्रेट किता जाएगा ता अब्सॉप्श नेप्टॉंचे हो रहें पीसीटी ता मैक्सिमुम री अब्सॉप्शन पीसीटी नहीं करता है हैनल लूप ने काम की करना है उने यूरिन दे वेच जड़ी वाटर दी कंसंट्रेशन है वो डिसाइड करनी है ते डीसीटी ने फाइंट यूनिंग करनी है और डीसीटी दे भीच की होगा डिस्टल कॉनवेलेटेट टिब्यू दे विच एनने सीयल और मोस्ट फाइग बडसेंट जिड़ा है वो री अब्सॉर्ब कर लेकता जम दा है नाल ही पाण कुछ पानी भी री अप्सॉर्ब कर लेकता जमता है हो ये ता है री अदुचिंग सिक्रीट एर च सिक्लीट की किता जाओगा उपे विछ और है कोट्रेश्यम आयन्स हीवन अमोणियम इन नो सिक्लीट कीता जैंदा है यूरिन दे विच ड्डी सीटिदे विच इस तरह जिन भी फिल्ट्रेट जो मेरलस जो फिल्टर होके आया वो कि थे आया वोमन कैप्सूल तो होके PCT PCT मैक्सिमम री एब्जॉप्शन का दिन दी है और एक थे एक चीज हो था नों दाज़ता हां यूरिन देबारे डेली आल्मोस 180 लीटर पर दे बोमन कैप्सूल तो हो फिल्ट्रेट प्रिनर्टिव यूरिन पर देली असी 180 लीटर यूरिन पासवब नहीं कर दे इस 180 लीटर फिल्ट्रेट दा सिर्फ एक परसेंट हिस्सा ही यूरिन होंदा है जो असी श्रीप चुबार कर दें तब बाकी 99 परसेंट कि थे गया वह 99 परसेंट दोबारा री अब्सूर्ब कर लिया जांदा है बोडिनों क्योंकि असी साथे श्रीट दे विच्चों पाणी या पाणी एकसेस मात्राच फोर्ड नहीं कर दे श्रीटों कटना जी करो 180 लीटर एक तो असी लीटर फिल्ट्रेट बार चला जाए तासी डिहाइड़ेट हो जावांगे तो साथी जाननों भी खत्रा हो सकता तो बार एक्के की इस 180 लीटर जिड़ा फिल्ट्रेट इत्तों आया उस दा 99 परसेंट अब्सॉर्ब कर लें जान्दा है तिक एक परसेंट ही सिर्फ यूरिन देफॉर्म सदेश्री तों बाहर जान्दा है तां इस तरह जिनना भी फिल्ट्रेट नैफ्रों दिग्लोमेरलस जों त्यूज्ट आओदा है और यह अब्सार्ब हो कि कुछ जड़े की टॉक्सिक में लिए रहन ओ सिक्रीट भी कर देते जाने हैं इस तरह अल्टिमेट्रियों पहुंच दा है कलेक्टिंग ड़क्ट ड़क्ट जड़ी है वो कलेक्टिंग ड़क्ट्स खुल दिया हन यूरेट ज़ाओगा यूरेटौ तो हो जाएगा यूरेनरी ब्लैडर च तो उस्तो यूरेत्रा दे रही बॉडेचां बाहर कर देता है यह इसे साथा एकस्क्रीट्री सिस्टम ड़क्ट्री सिस्टम रही साटीबॉनी शरील दे विच्च वेस्ट टि टॉक्सिक मेटिरियल्स वोन्न नो बोड़िचों बाहर का दिया पार्ट